तो शेली हैं यहां पर डीटेल कंपरेजन को हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो आप देख पा रहे होंगा हमारे राइट हैंड साइड में प्रेजेंट है All New Yamaha की Aerox यह इसका 2024 वाला मॉडल है और लेफ्ट हैंड साइड में प्रेजेंट है MT15 अगर हम दोनों के ऑन रोड में दोनों के पारे में तो सबसे पहले तो आप दोनों के फीचर के बारे में यहां पको अपको कंपनी प्रवाइट करती है LED में DRL और प्रिएक्टर में लाइट इस साइड में आपको मिलता है फ्रेंट्स यहां पे बाकि अगर आप डिजाइन देखते हैं तो दोनों और इंजिन के बारे में बात करते हैं तो दोनों में ही कंपनी में 155 CC का लिग्विड कूल इंजिन आपको प्रवाइड करती है जो के फ्रेंट्स यहां पे सेम हैं आपको बैजिंग भी यहां पे देखने को मिल जाएगा 155 लिक्विड कूल का अगर हम पावर फिगर्स की बात करते हैं तो एरोक्स जो पावर प्रियूस करता है वह है 14.75 बहपी का इसके पावर की बात करते हैं तो इसका पावर है 18.1 बहपी का एड़ेट 10,000 आर्पियम दोनों में यहां पे टॉर्क जो है वह आपको 14 नम का मिलता है और एरोक्स का जो फ्रेंट्स टॉर्क है वह है यहां पे 13.9 नम का एड़ेट 6,500 आर्पियम और इसका है 14.1 नम का एड़ बाकि अगर हम सस्पेंसर में यहां पर डिफरेंट्स की बात करते हैं तो यहां पर आपको फ्रेंट्स में मिलता है golden USD फोक्स आपको एरोक्स में कंपनी प्रोवाइड करती है तेलिस्कोपी फोक्स और वहीं अगर आप फ्रेंट्स दोनों के ओवर ओल में माईलेज बगर की है तो میलेज यहां पर 50k और आयरोक्स आपको 40k अप्रोग्स का माईलेज डिल्वर करेगी तो मैलेज में भी यहां पर फ्रेंट्स मिलता है और अगर हम अगर के बातका्य गर even की अका इसमें आपको ट्रांस्मिशन वह सीवीटी प्रोवाइट करती है और इसमें आपको मिलता है चेंड ड्राइब तो यहां पर आपको डिफरेंस जो है वह देखने को मिलेगा बाकि अगर हम बात करते हैं दोनों में आप ओवरॉल में डिजाइन में तो डिजाइन में भी अच् और इसमें कमपनी आपको प्रोवाइट करती है 100 सेक्शन का टायर दोनों ही बाइक साथ में और अगर आप यहां पर ओवरॉल में डिजाइन देखते हैं तो कुछ इस टाइप का आपको मिलता है राइट है इसका जो फ्रेंट्स यहां पर आपको डिस ब्रेक का साइज है व बाकि अगर आप यहां फ्रेंट्स ओवरॉल में आप एक कंप्लीट डिजाइन देखते हैं तो टैंक आप डिजाइन देख सकते हैं एम्टी 15 का इसका जो फ्रेंट्स से कव वेट है 141 kg का इसका कव वेट है 126 kg के एप्रॉक्स में तो यहां पर वेट जो है वो कम है और ऐर 145 mm का बागी So求 यहां देखते हैं तो दोदोहीं है यहां आप फ्रेन्ट्स में आपको मिलता है केळ चला तो यहां करती तो दोनों आपको दिखा देखते हैं इसका तो दोनों में आपको ब्लैक कलर का जो मतलब इंटीर का वो मिलेगा और इसमें कमपनी ब्लू में ओफर करती है बाकि अगर आप डिस्प्ले की बात करते हैं तो अरोक्स का थोड़ा जाद अच्छा है इसमें टाइम वगर यहां पर आपको सब देखने को मिलता है और इसमें अगर आप देखते हैं तो टाइम यहां पर नहीं लिखाएगा गियर पुशनिंग इंडिकेटर है यहां पर आर पियम इंडिकेटर है फ्यूल इंडिकेटर है ट्रिप मीटर आपको मिलता है और इस साइड में कंपनी यहां पर प्रोवाइड करती है हाई लो बीम पास चेटर है और इस साइड अगर आप इसके में तो बीम यहां पर आपका ईजली आ जाएगा तो इस पेस के मामले में हैं आपको काफी मतलब स्पेस कंपणी प्रोवाइड कर रही हैं अपनी एरॉक्स में तो यह हो गया फ्रेंटिसके अंटर सीट स्टोरिज की बात अगर आप सीट को देखते हैं तो यहां पर एरॉक्स का जो सीट ह यहां पर आपको Aerox की बैजिंग मिलेगी यहां महा की बैजिंग यहां पको मिलती है और यहां आता है ब्लू कोर टेकनोलोजी के साथ में बाकि अगर आप डोनों के डिजाइन को देखते हैं यहां से तो कुछ इस टाइप का डिजाइन देखने को मिलेगा काफी स्पोडी ल मिलेगा और फ्रेंट से भी यहां पर दोनों वाइक काफी अच्छी लगती है यहां पर अगर आप इसके लिवर बगर की क्वालिटी को देखते हैं तो वह सब यहां पर फ्रेंट सापको मिलता है बेस्ट क्वालिटी में और यहां पर एक छोड़ा सा वाइजर कंपनी ने खोड़ा है जितने भी ब्रेंट से वह आपको मिलते है निशन के क्यालिपर्स यहां पर सारे निशन के हैं और अगर आप यहां पर मुझसे पूछते हैं तो दोनों ही जो प्रोड़क्स हैं वह यहां पर यहां पर काफी बैली फोर मुनी आप्शन ए क्योंकि जासा तो फिर आप Aerox को चेक आउट कर सकते हैं क्योंकि इसमें पावर जो है वह आपको काफी अच्छा मिल रहा है और MT15 के जैसा बाकी overall यह था है कि यहाँ पर सौट कमपरेशन तो आप हमें कमेंट करके जरूर से बताएं कि दोनों में सापको बेस्ट कौन सा लगा है कलर ऑप्शन आपको दोनों में मिल जाएगा यह वीडियो में रिकॉर्ड कर रहे हैं यहां सिपसक्ती मोटर्स में तो अगर आप ग्रिडी एरिया से बिलॉंग करते हैं तो शोरूम वजिट कर लें आपको यहां पर फ्रेंट स्टॉक्स देखने को मिलेगा आप यहां पर हम जो वीडियो को आटी करते हैं रहा बाते है पर लु教्स का तो एक ले यहां यहां पर दोनों में आपको बैट करकर लुक्स दिखा दते हैं ताकि आपको लूप्स का बनाएप ऐस मिलेगा पर भूंग चैनल हों फ्रेंट को किस तरह से आरग आवे हेंता है, अगर आब अग कि यह आपने मतलब जो है वो वाइक राइड कर रहा है अगर थोड़ी से अपकी हाइड कम भी है तो आप इसली से मैनेज कर पाएंगे बाकि लुक्स वाइस अगर आप देखते हैं तो यह इसका वाइट कलर वाला वीरियंट है इसका की कंपणी ने नाम रखाया आइस फ्लू है अब हम बैठते हैं एक बर यहां पर एरोक्स पे और एरोक्स का जो सीठ हाइट है वह इससे थोड़ा से कम है मतलब अगर आप थोड़े से सौट हाइट भी परसन है तो आपको एरोक्स में यहां पर थोड़ो से बेनिफिट रहेगा बाकि इसमें भी बीच में कंपनी ने हम दे रखा है तो अब हम बैठ रहे हैं यहां पर एरोक्स के उपर और यह आप देख सकते हैं यहां पर कुछ लुक्स बैठने के बाद तो यहां पर काफी अच्छा फ्रेंड्स इसका जो डिजाइन है और लूग है वह आपको मिलता है साइड से फ्रेंड्स यहां पर यह तो आज के इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं मैं होप करता हूं आपकी सभी डाउट्स हम क्लियर कर पाए हूं अगर आपको कोई सा भी या महा का बाइक लेना है अगर आप ग्रीडी एरिया से बिलॉंग करते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं या महा सिप सक्ती मोटर आज के इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं तब तक के लिए आएम सत्यम गुपता साइनिंग ओफ थैंक ये फ्रेंड्स